हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए किचन से रिलेटेड और घर से रिलेटेड बहुत ही यूज़फुल सा kitchen tips and Hacks लेकर आई हूँ, जो कि आपके घर के कामों में और किचन के कामों में बहुत ही हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको इन सारे tips and Hacks में से कोई भी वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आज का मेरा सबसे पहला टिप है फूल गोभी को लेकर। गोभी अक्सर सभी के घरों में आता ही है, लेकिन हम क्या करते हैं ना, बस इसे हम डायरेक्ट इस तरीके से कट करते हैं और पानी से धोकर इसका हम सब्जी या फिर पकौड़े या फिर भुजिया जो भी बनाते हैं डायरेक्ट ऐसे ही बना देते हैं। कुछ लोग इसे अच्छे से क्लीन भी करते हैं और कुछ लोग डायरेक्टली ही बना देते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते होंगे कि अक्सर फूल गोभी में ना कीड़े छोटे-छोटे रहते ही हैं, लेकिन हम उसे मतलब कोई कोई गोभी में नहीं भी रहता है, किसी किसी में रहता भी है। तो लेकिन हमें क्या करना चाहिए, गोभी को मतलब सब्जी, कोई भी सब्जी को अच्छे से क्लीन करके ही बनाना चाहिए। तो आपको अक्सर गोभी को ना आप इस तरीके से ज़रूर कीजिएगा जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहले आपको हल्का सा गर्म पानी करना है कढ़ाई में या फिर कोई भी बर्तन में, और गोभी को अच्छे से कट करके उस गर्म पानी में हल्का सा नमक डाल दीजिए। उसके बाद फिर कुछ टाइम के लिए इसे गर्म पानी में अच्छे से उबलने दीजिए। उसके बाद ही फिर आप इसे धोकर यूज़ कीजिएगा किसी भी सब्जी बनाने में या फिर भुजिया बनाने में, तो इससे कीड़े बिल्कुल भी नहीं रहेंगे और अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा। अब चलते हैं अगले टिप की तरफ। अगला टिप है मेरा अचार को लेकर। अचार तो हम सभी के घरों में यूज़ होता है, सभी खाते हैं, सभी को खाना पसंद है। तो कोई अचार खाते हैं आम का या फिर मिर्च का या फिर किसी भी चीज़ का अचार तो सभी के घरों में रहता ही है, लेकिन इसे हम ज़्यादा टाइम तक रखते हैं। हम इसे एक दो दिन में तो खाकर ख़त्म करते नहीं है, काफ़ी टाइम तक ये रहता है। लेकिन अगर आप ऐसे ही अचार को अगर रखते होंगे ना तो कभी-कभी देखते होंगे कि अचार ख़राब होने लगता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, बच्चे हमारे घर में हाथों से ही निकाल लेते हैं या फिर कैसे भी मतलब हाथ अगर गंदा भी रहता है, मतलब पानी लगा रहता है या किसी भी कैसे भी निकाल लेते हैं, तो उसके वजह से भी अचार खराब होने का ज़्यादा चांस रहता है। तो आज मैं आपको ऐसा टिप बताने वाली हूँ जिससे कि अचार जल्दी बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। तो बहुत ही सिंपल सा टिप है, ये टिप बहुत सारे लोग यूज़ करते भी हैं और जो यूज़ नहीं करते हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ। आप अचार में दो चार लौंग ले लीजिए, लौंग तो सभी के घरों में रहता ही है, तो आपको लौंग ले लेना है और दो चार लौंग ना अचार में डाल दीजिए। जिस चीज़ का भी अचार है ना उसमें आप लौंग को डाल दीजिए इस तरीके से, और उस लौंग को आप बाद में खा सकते हो, लेकिन जब तक ये अचार रहे ना तब तक इसमें लौंग रखिएगा ही। अगर आप इस तरीके से लौंग डालकर कोई भी अचार में रखिएगा ना तो अचार काफ़ी टाइम तक चलता है, जल्दी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और इससे जो है टेस्ट भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, सेम टेस्ट रहेगा, टेस्ट बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है। आप सब जानते ही होंगे कि अचार में लौंग भी पड़ता ही है, तो आप इस तरीके से अचार का लाइफ ज़्यादा कर सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट हैक की तरफ। नेक्स्ट हैक है मेरा, सॉरी, चाबी रिंग को लेकर। अक्सर हम चाबी रिंग तो मतलब कि चाबी के गुच्छे जो होते हैं ना इस तरह के बहुत सारे रहते हैं हम सभी के घरों में, लेकिन क्या होता है ना डायरेक्ट अगर इस तरीके से हम कहीं पे लेकर जाते हैं ना तो हमें मतलब डर सा लगा रहता है कहीं गिर ना जाए, कहीं गुम ना हो जाए। तो इस तरीके से अगर ले जाइएगा तो कहीं ना कहीं तो कभी-कभी गुम हो ही जाता है। लेकिन आज मैं आपको बहुत ही सिंपल सा हैक बताने वाली हूँ जिससे कि कभी भी आपका चाबी गुम नहीं होगा और आप इसे अच्छे टाइम तक मतलब ऐसे ही रख सकते हो अपने घर में और जल्दी आपको मिल भी जाएगा। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि चाबी हम कहीं पे रख देते हैं और उसके मतलब कि मिलता ही नहीं है। तो देखिए जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर देखिए आप चाबी का जो मतलब जो भी चाबी आपके पास है उस चाबी में आप रुमाल को इस तरीके से बांध कर उसे यूज कर सकते हो। रुमाल आपको कॉटन का यूज करना है। ये वाला रुमाल जो, ये जो हैंकी है ना रुमाल, सॉरी, ये वाला थोड़ा सा मोटा रहता है तो इसमें गांठ नहीं बन पाएगा, तो इसके लिए आप कॉटन का रुमाल भी यूज कर सकते हो। और अगर आपके पास ऐसा रुमाल है तो इस रुमाल में क्या कीजिए, जो चाबी में रिंग रहता है ना उसको आप खोल कर हल्का सा और इसमें रुमाल में घुसा कर मतलब अच्छे से ये देखिए इस तरीके से इजीली चला जाता है। जैसे आप रिंग में फंसाते हो ना चाबी को, उसी तरीके से आपको रुमाल में फंसा लेना है। ये देखिए इस तरीके से फंसा कर आप अपने पर्स में या फिर हाथों में या फिर जेब में कहीं पे भी इस तरीके से लेकर जाइएगा तो बिल्कुल भी चाबी जो है वो गुम नहीं होगा। और उम्मीद करती हूँ छोटा सा हैक आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो आप अपने फैमिली फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अब चलते हैं अगले हैक की तरफ। अगला हैक है मेरा सुई धागों को लेकर। अक्सर हम सभी के घरों में ना सुई यूज होता ही है, सभी के घरों में यूज होता है सुई। कोई मशीन का सुई यूज करते हैं या फिर कोई नॉर्मल सुई यूज करते हैं। जो मशीन का करते हैं वो नॉर्मल भी करते ही हैं, लेकिन अक्सर कभी-कभी क्या होता है ना सुई जो है वो जब हम सिलते रहते हैं ना सुई धागे से कोई भी चीज, तो मतलब कि टूट जाता है सुई। आप देखते ही होंगे कभी ना कभी सुई टूट ही जाता है। तो सुई, उस सुई को हम क्या करते हैं, नॉर्मल जैसे सब लोग करते हैं वो हम फेंक ही देते हैं। तो उसको आपको ऐसे ही फेंकना नहीं है, आप उसे यूज कर सकते हो। कैसे यूज करना है मैं आपको बताती हूँ। आप सब जानते होंगे कि आप सभी के घरों में इस टाइप का जो बर्तन होता है ना, जो साइड से मुड़ा हुआ रहता है इस टाइप से, तो मुड़ा हुआ मतलब कि अक्सर सभी के घरों में मैं देखती हूँ ना कि बर्तन में कहीं कहीं गंदा फंसा रहता है, मतलब सभी के घरों में रहता है। कुछ लोग क्लीन बहुत अच्छे से भी रखते हैं, ऐसा नहीं है कि सभी गंदे ही रखते हैं, मतलब कुछ कुछ बर्तन में ऐसा होता है कि गंदा फंस जाता है और वो जल्दी निकलता नहीं है। या फिर आप देखते होंगे जब हम स्क्रबर से बर्तन को धुलते हैं ना तो स्क्रबर ही साइड में बर्तन में जाकर फंस जाता है और वो निकलता नहीं है। कितना भी आप ब्रश से भी मारिएगा ना, मतलब निकालिएगा ना, तो वो बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो उस टाइम पे आप जो टूटी हुई सुई जो आप फेंकने वाले थे मतलब फेंकने वाले थे, वो सुई आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके से। ये देखिए साइड में कहीं कहीं देखते होंगे ना कि काला काला सा लगा रहता है बर्तन में, वो दिखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए मेरे मेरे तो कोई भी बर्तन में नहीं है, कुछ कुछ बर्तन में ऐसा होता है जो कि फंस जाता है कचरा, वो बिल्कुल भी निकलता नहीं है। तो आप टूटी हुई सुई से इस तरह से आप कचरे को निकाल सकते हो इजीली। तो बहुत ही सिंपल सा टिप है, आप इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। अब चलते हैं लास्ट टिप की तरफ। लास्ट टिप है मेरा गाजर को लेकर। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि ठंडी के मौसम में अक्सर सभी के घरों में गाजर ज़्यादा आता है और ज़्यादातर लोग गाजर का हलवा बनाते हैं। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें गाजर को छीलना पड़ता है, उसे हम कटर से छीलते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से क्या होता है ना कि छिलका थोड़ा सा मोटा निकल जाता है और इसमें गाजर भी थोड़ा सा ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। तो आज मैं आपको बहुत ही यूजफुल सा टिप बताने वाली हूँ, जिससे कि ना आपको हाथ कटने का झंझट है, ना ही आपको लगेगा कि छिलका ज़्यादा मोटा हो गया या फिर ज़्यादा पतला हो गया। जैसे मतलब नॉर्मल रहना चाहिए ना छिला हुआ, वैसे ही छिला रहेगा। बस आपको छोटा सा काम करना है। तो आपको क्या करना है मैं बताती हूँ। इस इस टिप के साथ ना आप दो से चार किलो पाँच किलो जितना गाजर चाहो उतना छील सकते हो। तो यहाँ पर आपको यूज करना है पानी का बॉटल या फिर जो भी बॉटल आपके पास हो आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैं बिसलेरी का एक बोतल ली हूँ आपको दिखाने के लिए। आपको बोतल लेना है और ऊपर की साइड से, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ से आप कट कर लीजिए, बोतल का ऊपर का भाग आपको कट करना है। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे मैं कट करके रखी हूँ। तो आपको पहले कोई भी बोतल ले लेना है और इस तरीके से कट करना है। इसका जो ढक्कन है उसे भी आपको खोलना या फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। इस तरीके से आप कट कर लीजिए। कट करने के बाद आप इसे क्या कीजिए, अच्छे से क्लीन कर लीजिए। ढक्कन मतलब ढक्कन का ऊपर का भाग जो आपने कट किया उसको अच्छे से धो लीजिए, मतलब साफ कर लीजिए। उसके बाद देखिए ये पकड़ने वाला बन गया, मतलब अच्छे से इसको पकड़ भी सकते हो आप। और इस तरीके से आपको मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे आप गाजर को इजीली छिलके को रिमूव कर पाइएगा। ये देखिए बहुत ही आसानी से जो है छिलका छिल जाता है। ये देखिए गाजर का या फिर किसी भी चीज़ का ऐसा जो नॉर्मल हो, सॉफ्ट हो, उस तरीके से आप गाजर, मूली या फिर कद्दू कुछ भी आप इस तरीके से छील सकते हो। ये देखिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये वाला जो टिप है बच्चे भी फॉलो कर सकते हैं, मतलब बच्चे भी छील सकते हो इजीली गाजर को, उनके भी हाथ बिल्कुल भी नहीं कटेंगे। ये देखिए आसानी से जितना चाहे उतना गाजर छील सकते हैं। एक बोतल या फिर दो बोतल या फिर तीन बोतल, जितना भी आपके घर में मतलब बच्चे हैं या फिर बड़े जो भी हैं, मतलब ज़्यादा गाजर का हलवा अगर बनाने वाले हो तो ज़्यादा गाजर छीलना पड़ता है ना, तो इस तरीके से आप बना सकते हो। बहुत ही सिंपल सा टिप है, उम्मीद करती हूँ आपको ये छोटा सा टिप हेल्पफुल लगा हो। तो फ्रेंड्स ये था आज का कुछ tips and हैक। उम्मीद करती हूँ सारे tips and हैक आपके लिए हेल्पफुल रहे हो। तो आपको इन सारे tips and Hacks में से सबसे ज़्यादा यूजफुल कौन सा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट टिप के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video.